नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे और आपके YouTube channel GK tips by Mahendra Bugaliya पर। आज अपन इस क्लास के अंदर जो राजस्थान की जनगणना है 2011 की, उस पर चर्चा करेंगे। विशेष मेरा ध्यान रहेगा जो राजस्थान के आंकड़े उनको पूरे मैं आपको याद करवा दूं, उसके साथ जो अन्य महत्वपूर्ण तथ्य का लास्ट में एक पेज लगा रखा है जिसके अंदर कौन से नंबर की जनगणना है, क्या है क्या नहीं, वो मैंने डाटा भी इसके अंदर दे रखे हैं, तो आपको लास्ट में मिलेंगे। एक आपको चीज़ बता देता हूँ, जो GK tips by Mahendra Bugaliya YouTube channel है, जिसको आप ओपन करना, अभी मेरे कहने पर रिक्वेस्ट है कि एक बार इसको ओपन करना, फिर आप इसका कंटेंट देखना कि इस चैनल के अंदर एक्चुअल के अंदर कंटेंट क्या डाल रखा है। तो आप पाओगे कि शॉर्ट नोट्स के माध्यम से Rajasthan history, Rajasthan art culture, Rajasthan geography, Rajasthan polity, Rajasthan economy, Rajasthan के कंप्लीट सब्जेक्ट प्लस कुछ इंडिया के सब्जेक्ट, साइंस वगैरह हर चीज़ को आपको टॉपिक वाइज समझाया गया है। प्रत्येक मैंने जैसे ये जनगणना ली है उसी तरह जैसे राजस्थान में अरावली को अलग से पढ़ा दिया, राजस्थान की नदियाँ, राजस्थान की झीलें, राजस्थान की हस्तकला, एक एक टॉपिक को मैंने अलग से लिया है और उसका एक छोटा सा वीडियो बनाया है जिसके अंदर कंप्लीट जानकारी देके उस क्लास को खत्म किया है। जैसे ही आप उस कंटेंट को देखोगे बोलोगे जो हमें कंटेंट चाहिए था वो हमें यहाँ पर मिल गया है। ठीक है, बहुत सारे लोग चैनल को देखते हैं तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट रहेगी, हम्बल रिक्वेस्ट, मेरे लिए, मैं आपके लिए इतना कुछ कर रहा हूँ तो मेरे लिए आप क्या कर सकते हो, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और एक अच्छा सा कमेंट करना मेरे लिए। ठीक है, और बेल वाला आइकन दबा लेना जिससे आपको नोटिफिकेशन और मुझे मोटिवेशन मिल जाएगा। ठीक है, चलिए बिना किसी देरी के क्लास को शुरू करते हैं। आप राजस्थान के कोई से भी एग्जाम की तैयारी करते हो, Reet की first grade, second grade, video, ग्राम सेवक, पटवारी, RSSI, तो उसके अंदर जनगणना आती है और इसमें से आपको 101% क्वेश्चन देखने को मिलेगा। ये PDF चाहिए तो PDF कहाँ मिलेगी? PDF मिलेगी आपको अपने Telegram channel पे। Telegram channel कैसे ज्वाइन करना है उसके लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram channel की लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप Telegram channel को ज्वाइन कर लेना, वहाँ आपको PDF मिल जाएगी। चलिए शुरू करते हैं, राजस्थान की जनगणना के बारे में चर्चा करते हैं जो 2011 में हुई थी। ठीक है, राजस्थान की कुल जनसंख्या कितनी है? तो राजस्थान की कुल जनसंख्या है 6,85,48,437। ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट है, सीधी सीधी पूछ सकते हैं। 6,85,48,437 आपको राजस्थान की कुल जनसंख्या की नॉलेज होनी चाहिए। उसके अंदर पुरुष जनसंख्या कितनी है? तो 3,55,50,997 पुरुष जनसंख्या है। महिला जनसंख्या आपसे पूछे तो आपको बता देना 3,29,97,440। तो ये तो मुख्य मुख्य डाटा है कि राजस्थान की कुल जनसंख्या, पुरुष जनसंख्या और महिला जनसंख्या जो मैंने बता दी। उसके अंदर आपसे इंपॉर्टेंट डाटा यही है। इसके अंदर इन तीनों में से एक याद करने की बोले तो आप कुल जनसंख्या का डाटा याद कर लेना। राजस्थान की जो कुल जनसंख्या वो कितनी है? तो 6,85,48,437 राजस्थान की कुल जनसंख्या है। आगे चलते हैं, आगे क्या है? राजस्थान की जनसंख्या वृद्धि दर, यानी 10 साल से जो जनगणना होती है उसके अंदर जो पिछली जनगणना हुई और इस जनगणना के अंदर कितनी प्रतिशत जो जनसंख्या में वृद्धि हुई है, तो 21.3% की वृद्धि हुई है। तो राजस्थान की जनसंख्या वृद्धि दर आपसे पूछे तो बताना 21.3%। राजस्थान का लिंगानुपात का कितना है? तो 928। लिंगानुपात का मतलब होता है प्रति हजार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या लिंगानुपात कहलाती है। तो राजस्थान का लिंगानुपात कितना? 928, यानी 1000 पुरुषों पर 928 महिलाएं हैं। ठीक है, राजस्थान का घनत्व कितना है प्रति वर्ग किलोमीटर? तो 200 है। घनत्व का मतलब है एक जो वर्ग किलोमीटर है उसके अंदर कितने लोग निवास करते हैं? तो राजस्थान के 1 वर्ग किलोमीटर पर 200 लोग निवास करते हैं, इसलिए राजस्थान का जो घनत्व है प्रति वर्ग किलोमीटर वो 200 है, ठीक है। 0 से 6 वर्ष की आयु की आबादी कितनी है उस टाइम? तो 1,06,49,504 उस टाइम 0 से 6 वर्ग जो 6 वर्ष आयु वर्ग है उनकी आबादी वाली जनसंख्या थी, ठीक है। तो 0 से 6 आयु वर्ग के लिंगानुपात कितना था? तो लिंगानुपात 888 था। यही डाटा देखने के लिए आपको ये पहले वाले डाटा बताए गए थे कि 0 से 6 जो आयु वर्ग का लिंगानुपात है वो बहुत कम था पहले, ठीक है, जब ये 2011 में जनगणना हुई थी। अब जो नए डाटा आएगा उसमें पता चलेगा क्या है। राजस्थान की साक्षरता दर कितनी है? तो 66.1% राजस्थान की साक्षरता दर है। साक्षरता दर समझते हो पढ़े लिखे लोग कितने हैं? तो राजस्थान की साक्षरता 66.1% है। पुरुष साक्षरता 79.2% है, ठीक है। तो टोटल तो जो साक्षरता आपसे पूछे तो बताना है 66.1%, पुरुष जो साक्षरता वो है 79.2%। राजस्थान की महिला साक्षरता कितनी है? तो 52.1% राजस्थान की महिला साक्षरता दर है, ठीक है, ध्यान रखना है। अब आपको इंपॉर्टेंट डाटा इनमें से क्या है, एक तो ये याद रखना राजस्थान की कुल जनसंख्या कितनी है 6,85,48,437। पुरुष जनसंख्या एक बार पढ़ लेना हल्का फुल्का के 3,55,50,997 है। महिला जनसंख्या 3,29,97,440 है, ठीक है। एक ये डाटा फिर वापस इंपॉर्टेंट होता है। राजस्थान की जनसंख्या वृद्धि दर कितनी है? तो 21.3% है। राजस्थान का लिंगानुपात कितना, ये भी एक इंपॉर्टेंट डाटा है, 928 है, ठीक है। और राजस्थान का जनघनत्व कितना है? तो 200 है राजस्थान का जनघनत्व है। ये दोनों याद करने की कोशिश करना, याद हो जाए तो 0 से 6 आयु वर्ग की जो आबादी वो कितनी थी 1,06,49,504 और उनका लिंगानुपात 888 था। लिंगानुपात वाला याद करने की कोशिश ज्यादा करना, ठीक है। राजस्थान की साक्षरता कितनी है? तो 66.1% राजस्थान की साक्षरता है। पुरुष साक्षरता 79.2 है, महिला 52.1 है, ठीक है। ये मैंने अभी तक आपको डाटा पढ़ाए हैं। आगे चलते हैं, आगे क्या है, राजस्थान के सर्वाधिक जनसंख्या वाले 5 जिले कौन कौन से हैं? राजस्थान के पांच ऐसे कौन जिले हैं जिनकी जो जनसंख्या वो सर्वाधिक है? तो पहले नंबर पर आता है जयपुर, जिसकी जो जनसंख्या कितनी है 66,26,178, ठीक है। तो जयपुर, जोधपुर, अलवर, नागौर और उदयपुर, ठीक है। ये 5 जिले याद करने की कोशिश करना, 3 तो कम से कम कर ही लेना कि राजस्थान के सर्वाधिक जनसंख्या वाले 5 जिले कौन कौन से हैं। जयपुर है जिसके अंदर जयपुर के अंदर जनसंख्या है 66,26,178, उसके बाद जोधपुर है, अलवर है, नागौर है और उदयपुर है, ठीक है। 5 जिले याद रखना। वैसे ही उसका उल्टा कर लो, राजस्थान में न्यूनतम जनसंख्या वाले 5 जिले कौन कौन से? जैसलमेर है जिसके अंदर जनसंख्या 6,69,919 है, उसके बाद प्रतापगढ़ है, सिरोही है, बूंदी है और राजसमंद है। तो आपसे पूछे राजस्थान में सर्वाधिक जनसंख्या वाले 5 जिले कौन से हैं? तो जयपुर, जोधपुर, अलवर, नागौर और उदयपुर है। आपसे पूछे राजस्थान की न्यूनतम जनसंख्या वाले 5 जिले कौन से हैं? तो जैसलमेर, प्रतापगढ़, सिरोही, बूंदी और राजसमंद है। आप जयपुर की जनसंख्या याद करने की कोशिश करना 66,26,178 और जैसलमेर की जनसंख्या याद करने की कोशिश करना 6,69,919, ठीक है। तो सर्वाधिक जनसंख्या वाले 5 जिले और न्यूनतम जनसंख्या वाले 5 जिले आपको याद होने चाहिए। आगे चलते हैं।
राजस्थान में ग्रामीण जो जनसंख्या वो कितनी है, टोटल जनगणना जब हुई उसमें से ग्रामीण जनसंख्या कितनी है, तो 5,15,00,352, 5,15,00,352 लोग हैं वो ग्रामीण जनसंख्या के अंतर्गत आते हैं। इतना इंपॉर्टेंट है, याद मत रखो फिर भी काम चल जाएगा, आपको याद ये रखना है। तो राजस्थान के अंदर ग्रामीण जनसंख्या में सर्वाधिक जनसंख्या जयपुर की है और न्यूनतम जैसलमेर की है। यानी जो गाँवों के अंदर, जो राजस्थान के अंदर सबसे ज़्यादा गाँव में लोग कहाँ पर रहते हैं तो जयपुर के अंदर रहते हैं, सबसे कम गाँव में लोग कहाँ रहते हैं तो जैसलमेर में रहते हैं। दोनों चीज़ें ध्यान रखना। राजस्थान में जो ग्रामीण जनसंख्या उसका सर्वाधिक भाग जयपुर के अंदर है, न्यूनतम भाग जैसलमेर के अंदर है। उसी तरह जैसे गाँवों की पढ़ी है वैसे अब शहरों की पढ़ेंगे तो राजस्थान के अंदर कुल शहरी जनसंख्या कितनी है, 1,70,48,085 है, ठीक है। सर्वाधिक कहाँ है, जयपुर के अंदर है, ध्यान रखना। ग्रामीण जनसंख्या भी सर्वाधिक जयपुर के अंदर है, शहरी जनसंख्या भी सर्वाधिक जयपुर के अंदर है। राजस्थान के अंदर ग्रामीण जनसंख्या न्यूनतम जैसलमेर के अंदर है, शहरी जनसंख्या न्यूनतम प्रतापगढ़ के अंदर है। दोनों फैक्ट याद रखोगे। ये प्रतापगढ़ वाला तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा जाता है कि राजस्थान में सबसे कम या न्यूनतम शहरी जनसंख्या कहाँ पर है तो प्रतापगढ़ के अंदर है, और न्यूनतम ग्रामीण जनसंख्या पूछे तो जैसलमेर बताना है। दोनों में सर्वाधिक जयपुर ही रहेगी, ठीक है। दोनों याद करने की कोशिश करना, इनको साथ याद करोगे तो हो जाएगी कि भाई अगर ग्रामीण और शहरी दोनों में सर्वाधिक पूछेंगे तो जयपुर बता देंगे, और ग्रामीण गांवों के अंदर लोग जैसलमेर में कम रहते हैं और गांवों के अंदर लोग सबसे ज्यादा प्रतापगढ़ में रहते हैं, तो ऐसा करके न्यूनतम करके याद कर लेना, ठीक है। जैसे दशक की वृद्धि दर आपने अपन ने पहले पढ़ी थी, ठीक है। अब इसके अंदर मैं जिलावार मैंने आपको बताई है कि सर्वाधिक दशक की वृद्धि दर यानी पिछले 10 सालों में सबसे अधिक कौन से जिलों के अंदर जनसंख्या में वृद्धि हुई है और सबसे कम वृद्धि कौन से जिले में हुई है। इस क्वेश्चन में सीधा सीधा ये मैं आपको पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो सर्वाधिक और न्यूनतम दशक की वृद्धि दर के अंदर सर्वाधिक तो बाड़मेर के अंदर पिछले 10 सालों में 32.5% जनसंख्या में वृद्धि हुई है, ठीक है। और न्यूनतम जो वृद्धि दर है वो गंगानगर में हुई है, 10% रही है, ठीक है, यानी 10% की वृद्धि हुई है जो न्यूनतम गंगानगर में है, सर्वाधिक बाड़मेर के अंदर है। दोनों फैक्ट याद करने की कोशिश करना, इंपॉर्टेंट फैक्ट बनते हैं। आगे चलते हैं। मेरी क्लास में जो इंपॉर्टेंट फैक्ट है वो सारे आपको मिल जाएंगे, और आप कोई सा भी पुराना पेपर उठा लेना, कोई सा भी नया पेपर उठा लेना, जो जो टॉपिक मैंने यहाँ पर करवा दिए हैं कंप्लीट क्वेश्चन अभी तक तो पढ़ रहे हैं और आगे भी पढ़ेंगे, मैं आपको वादे के साथ कहता हूँ, ठीक है। इतना शानदार तरीके से मैं आपको कंटेंट देता हूँ। ये PDF आपको मिलेगी टेलीग्राम चैनल पर, टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना। और मेरे कहने पर आपसे मेरी रिक्वेस्ट रहेगी कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। कोई अगर चीज़ आपको अच्छी नहीं लगती है तो मुझे कमेंट में बताएं, मैं उसमें सुधार करने की पूरी कोशिश करता हूँ। कौन सा टॉपिक चाहिए वो भी आप कमेंट बॉक्स में सजेस्ट कर दिया करो। और बाकी अगर आपको अच्छा लगता है तो मुझे मोटिवेशन के लिए आप प्लीज़ वीडियो पर कमेंट जरूर किया करो, ठीक है। चलिए आगे क्या है, राजस्थान में ग्रामीण जनसंख्या वृद्धि दर 19% रही है, ठीक है, परसेंट आगे लिखा हुआ है। राजस्थान में ग्रामीण जनसंख्या वृद्धि दर को कितनी रही है, 19% रही है। गांवों के अंदर जनसंख्या सबसे ज्यादा कहाँ बढ़ी है तो जैसलमेर के अंदर बढ़ी है 34.5%। और मैंने आपको पढ़ाया था कि न्यूनतम ग्रामीण जनसंख्या कहाँ पर है, जैसलमेर के अंदर है। और सबसे ज्यादा वृद्धि दर कहाँ हुई है ग्रामीणों में तो जैसलमेर में। दोनों फैक्ट याद रखना। न्यूनतम कोटा के अंदर, ठीक है, कोटा के गाँव में न्यूनतम जनसंख्या वृद्धि दर हुई है, ठीक है। मैं ऐसे अगर आपको पढ़ाऊंगा ना तो आपको समझ में नहीं आएगी। मैं अगर ऐसे बोलता हूँ जैसे कोटा के गाँव में जो जनसंख्या है वो कम बढ़ी है, तो आपको याद रखने की जो प्रोबेबिलिटी है वो ज़्यादा रहेगी, आपको याद रखने रहने के चांस ज़्यादा रहेंगे, ठीक है। राजस्थान में शहरी जनसंख्या वृद्धि दर 29% है, यानी शहरों में जनसंख्या वृद्धि दर ज़्यादा है, गाँव में जनसंख्या वृद्धि दर कम है। गाँव में जनसंख्या वृद्धि दर 19% है, शहरों में जो जनसंख्या वृद्धि दर है वो 29% है, ठीक है। गाँव में सबसे ज़्यादा जो जनसंख्या वृद्धि है वो 34.5% जैसलमेर में हुई और न्यूनतम कोटा में हुई। उसी प्रकार शहरों के अंदर जो अलवर शहर है उसके अंदर जनसंख्या वृद्धि दर ज़्यादा हुई है और बहुत ज़्यादा हुई है, 50.5% हुई है, ठीक है। और न्यूनतम डूंगरपुर के अंदर, जो डूंगरपुर के शहर है वहाँ पर न्यूनतम जनसंख्या वृद्धि दर हुई है, दोनों ध्यान रखना। सर्वाधिक और न्यूनतम जनघनत्व वाले जिले, जनघनत्व किसे बोलते हैं मैंने आपको बता दिया, एक जो वर्ग किलोमीटर है उसके अंदर निवास करने वाले लोगों की संख्या को जनघनत्व बोलते हैं और राजस्थान का जनघनत्व 200 है, ठीक है। सबसे अधिक जनघनत्व किसका है तो जयपुर का है 595। ये बार बार एग्जामों में पूछा जाता है राजस्थान पुलिस के अंदर, तो ये हिट एंड रन क्वेश्चन है, तो आपको ध्यान रखना है। सर्वाधिक जो जनघनत्व है वो किस जिले का है, जयपुर जिले का है, 595 है। न्यूनतम जनघनत्व किसका है, जैसलमेर का, ये भी कई बार पूछा जाता है, तो ये अभी तक के फैक्ट में सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट रहेंगे कि सर्वाधिक जो जनघनत्व है वो जयपुर का है 595, न्यूनतम जनघनत्व वो है 17 जो है जैसलमेर का, और राजस्थान का टोटल जनघनत्व 200 है। आगे चलते हैं, मैंने सारे डाटाओं को देखिए आप किस प्रकार से पेश किया है एक एक डाटा को, सर्वाधिक कौन सा, न्यूनतम कौन सा है, उसके आगे कोष्टक में कितने हैं और किस चीज़ से रिलेटेड है, वो सारी चीज़ें मैंने लिख दी। सर्वाधिक न्यूनतम लिंगानुपात वाले जिले, ठीक है, सबसे अधिक और सबसे कम लिंगानुपात वाले जिले। तो लिंगानुपात का मतलब ये होता है प्रति हजार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या को लिंगानुपात बोलते हैं, ठीक है। तो डूंगरपुर के अंदर सबसे अधिक लिंगानुपात है 994, ध्यान रखना इसका 994 वाला फैक्ट एक इंपॉर्टेंट फैक्ट बनता है। जो सर्वाधिक लिंगानुपात है वो डूंगरपुर का है, यानी डूंगरपुर के अंदर 1000 पुरुषों पर 994 लेडीज है, ठीक है, ध्यान रखना डूंगरों के अंदर ज्यादा है। न्यूनतम धौलपुर के अंदर है, जो न्यूनतम है धौलपुर के अंदर है लिंगानुपात न्यूनतम, जो राजस्थान का सबसे छोटा जिला भी धौलपुर है, सबसे कम जनसंख्या भी धौलपुर के अंदर है, तो जो सर्वाधिक एवं न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला है वो भी धौलपुर है। कौन सा है? धौलपुर है लिंगानुपात वाला, न्यूनतम लिंगानुपात वाला धौलपुर है, 846, याद रखना। आगे चलते आगे क्या है, अब लिंगानुपात को ग्रामीण और शहरी के हिसाब से पढ़ा देता हूँ। राजस्थान का जो ग्रामीण लिंगानुपात है वो 933 है और शहरी लिंगानुपात है वो 914 है। तो राजस्थान में जो ग्रामीण लिंगानुपात है वो 933 है और जो सर्वाधिक ग्रामीण लिंगानुपात है वो पाली का 1003, 1000 से ऊपर एक ही जगह केवल लिंगानुपात है, इसीलिए ये इंपॉर्टेंट बनता है। पाली का ग्रामीण अनुपात है ना, पाली का जो ग्रामीण लिंगानुपात है, ठीक है, ग्रामीण लिंगानुपात है ना वो 1000 से ऊपर है, 1003 है। सबसे कम लिंगानुपात धौलपुर का है, सबसे कम लिंगानुपात ग्रामीण लिंगानुपात धौलपुर का है, ठीक है। आपको एक चीज याद रखने में इसमें बहुत इजी गोइंग होगा कि जो सबसे न्यूनतम लिंगानुपात भी धौलपुर का है और ग्रामीण जो न्यूनतम लिंगानुपात है वो भी धौलपुर का है, ठीक है, 841 और 846, ठीक है। और सर्वाधिक जो लिंगानुपात है वो डूंगरपुर का है। सर्वाधिक ग्रामीण लिंगानुपात पाली का, ये इंपॉर्टेंट एक फैक्ट है जो 1003 है, ठीक है। शहरी लिंगानुपात के बारे में चर्चा करते हैं। सर्वाधिक जो शहरी लिंगानुपात है वो टोंक के अंदर है, ध्यान रखना 985 इंपॉर्टेंट। न्यूनतम जो शहरी लिंगानुपात है वो जैसलमेर के अंदर है 807। तो सारे डाटाओं को 2-3 बार इस क्लास को देख लेना, सारे डाटा याद कर लेना, इंपॉर्टेंट है। आगे चलते हैं। सर्वाधिक एवं न्यूनतम शिशु लिंगानुपात वाले जिले, ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है सर्वाधिक न्यूनतम शिशु लिंगानुपात वाले जिले। शिशु लिंगानुपात का मतलब है कम उम्र के अंदर जो बच्चे हैं उनके अंदर जो बच्चियों की संख्या है उनको बोलते हैं शिशु लिंगानुपात, ठीक है। अभी आपको पता है 0 से 6 वर्ष की आयु का लिंगानुपात निकाला जाता है, उसको शिशु लिंगानुपात बोलते हैं। 888 है राजस्थान का टोटल जो लिंगानुपात है, शिशु लिंगानुपात है 888 है, जिसमें से 874 शहरी और 892 ग्रामीण है। सर्वाधिक लिंगानुपात है वो बांसवाड़ा के अंदर है शिशु लिंगानुपात, ध्यान रखना। सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात बांसवाड़ा में 934 है और न्यूनतम शिशु लिंगानुपात झुंझुनू में 837 है, ध्यान रखोगे। आगे आप साक्षरता के डाटा पढ़ते हैं। सर्वाधिक न्यूनतम साक्षरता वाले जिले, तो आपको ध्यान रखना, मैंने पहली चीजें पढ़ा दी है। राजस्थान के अंदर टोटल जो साक्षरता वो 66.1% है, जो पुरुष साक्षरता वो 79% है, जो महिला साक्षरता वो 52% है और देश में 33वां स्थान है, सबसे लास्ट में आता है, ध्यान रखना 33वां स्थान आ गया। तो आपको ध्यान रखो, पढ़ो लिखो और इस साक्षरता वाले इसमें अपनी रैंक लगाओ आगे, ठीक है। सर्वाधिक के न्यूनतम साक्षरता वाले जिले कौन से हैं, तो आपको ध्यान रखना है, टोटल तो बता दी मैंने। तो सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला है कोटा, आपको पता है कोटा सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला है, और जालोर है वो न्यूनतम साक्षरता वाला जिला है। तो आपको ध्यान रखना है कोटा की साक्षरता 76.6% है, जालोर की साक्षरता 54.9% है। तो सबसे कम पढ़ा लिखा जिला जालोर मान सकते हैं और सर्वाधिक पढ़ा लिखा जिला कोटा मान सकते हैं, ठीक है। पढ़ा लिखा नहीं है जालोर, लेकिन बसेस बहुत चलती है वहां पर, ठीक है, तो आप उस बस में भी बैठ सकते हो जालोर से हो। तो आगे चलते हैं। सर्वाधिक न्यूनतम पुरुष साक्षरता दर वाले जिले कौन से हैं, तो आपको ध्यान रखना है कुल पुरुष साक्षरता तो 79.2 है और देश में 27वां स्थान रखते हैं। सर्वाधिक पुरुष कहाँ पर पड़े हुए हैं, तो झुंझुनू के पुरुष सबसे ज्यादा पड़े हुए हैं, बांसवाड़ा के जो पुरुष है वो सबसे कम पड़े हुए हैं। तो बांसवाड़ा का जो पुरुष साक्षरता दर है वो 65.5% है और झुंझुनू की 86.9% सर्वाधिक है। सारे डाटा याद रखोगे, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जनगणना कभी भी एक दिन में याद नहीं होती है, एक दिन में कभी भी याद नहीं होगी। इस क्लास को आप सेव कर लो, इस क्लास को आप बार बार देखो तो ऑटोमेटिक याद हो जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं। सर्वाधिक के न्यूनतम महिला साक्षरता दर वाले जिले, सबसे अधिक महिलाएं कहाँ की पड़ी हुई है, तो जो कुल साक्षरता है महिलाओं की वो तो है 52.1% और 35वां स्थान है राजस्थान का, ठीक है, देश के अंदर। अब जो सर्वाधिक महिलाएं हैं वो कोटा की पड़ी हुई है, कोटा की महिलाएं सबसे अधिक पड़ी हुई है और जालोर की न्यूनतम है। वैसे भी साक्षरता भी सबसे कम जालोर की है, ठीक है। आगे चलते हैं। साक्षरता दर, अब साक्षरता दर के बारे में मैं आपको बता देता हूं। शहरी जो साक्षरता दर है वो 79.7% है, ठीक है, मतलब शहरों में 79.7% लोग पढ़े लिखे हैं, ठीक है। उनमें से 87.9% पुरुष हैं और 70.7% महिलाएं हैं। ये डाटा इस प्रकार है, ठीक है, ध्यान रखना, दोनों अलग अलग मैंने बता दिए। ये तो है शहरी साक्षरता के बारे में आपको बता रहा हूँ, मतलब शहरों में 79.7% लोग पढ़े हुए हैं, साक्षर हैं, उसमें से 87.9% पुरुष हैं और 70.7% महिलाएं हैं। उसी प्रकार जो गांव है यानी ग्रामीण है, ग्रामीणों में कुल 61.4% लोग ही पढ़े हुए हैं, ग्रामीणों में ग्रामीण साक्षरता कम है, उसमें से 76.2% पुरुष हैं और 45.8% महिलाएं हैं। तो ये सारा डाटा आपको राजस्थान से रिलेटेड इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। अब जनगणना की जो अन्य महत्वपूर्ण तथ्य वो मैं आपको बता देता हूँ। जनसंख्या की दृष्टि से राजस्थान का भारत में 8वां स्थान है, आपसे पूछ ले तो बता देना, जनसंख्या की दृष्टि से राजस्थान का भारत में 8वां स्थान है। राजस्थान में भारत की जनसंख्या का 5.66% है, जो टोटल भारत की जनसंख्या है 100%, उसमें से 5.66% जो जनसंख्या है वो राजस्थान में निवास करती है, राजस्थान की है। 2011 की जनगणना में प्रति व्यक्ति खर्चा 18 रुपये 19 पैसे आया, 18 19 याद रखना। 2011 की जनगणना में एक व्यक्ति की जनगणना करने में 18 रुपये और 19 पैसे का खर्च आया। भारत की प्रथम जो जातिगत जनगणना है वो 1931 के अंदर हुई थी, तो भारत की जो प्रथम जातिगत जनगणना है वो 1931 में हुई थी। 2011 में हुई जनगणना का क्रम 15वीं है और 21वीं सदी की दूसरी है। 21वीं सदी की तो ये दूसरी जनगणना थी और 2011 की जो जनगणना हुई है वो 15वीं जनगणना है। ये एक इंपॉर्टेंट डाटा याद रखना, 15वीं जनगणना है। लेकिन राजस्थान का अगर एग्जाम देते हो तो सबसे इंपॉर्टेंट डाटा बनते हैं जो मैंने ऊपर बताए हैं वो, फिर भी आप ये भी याद कर लेना, ठीक है। 15वीं जनगणना थी। 2011 की जनगणना का स्वतंत्रता के क्रम में 7वीं थी, यानी देश स्वतंत्र होने के बाद तो ये 7वीं थी और वैसे ये 15वीं थी। आगे चलते हैं। 2011 की जनगणना का नारा क्या था, ध्येय वाक्य क्या था? हमारी जनगणना हमारा भविष्य, ठीक है, हमारी जनगणना हमारा भविष्य पूछ सकते हैं। 2011 की जनगणना के समय भारत के जनगणना आयुक्त कौन थे? तो श्री चंद्रमौली थी, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है 2011 की जनगणना के समय भारत की जनगणना आयुक्त कौन थे? चंद्रमौली थे। 2011 में राजस्थान के जनगणना आयुक्त कौन थे? जैसे भारत के जनगणना आयुक्त अपन ने चंद्रमौली बता दिया, वैसे ही जो राजस्थान है उनके जो जनगणना आयुक्त थे वो थी सुब्रा सिंह, ठीक है, सुब्रा सिंह, ठीक है। आगे चलते हैं। भारतीय जनगणना का पहला लिखित साक्ष्य कहां पर मिलता है? जो जनगणना का प्रथम लिखित साक्ष्य कहां पर मिलता है? अर्थशास्त्र में। अर्थशास्त्र मौर्य काल में लिखी गई थी, ठीक है। मध्यकाल में जनगणना का उल्लेख किसमें मिलता है? तो आईने अकबरी बुक है उसके अंदर मिलता है मध्यकाल में जनगणना का उल्लेख। भारत की जो प्रथम जनगणना 1872 में लॉर्ड मेयो के समय हुई थी, ठीक है। भारत में जो प्रथम जनगणना 1872 में लॉर्ड मेयो के समय हुई थी। भारत की जो व्यवस्थित एवं सतत जनगणना वो कब हुई थी? 1881 में लॉर्ड रिपन के समय। तो ज्यादातर एग्जाम में यही पूछा जाता है कि भारत की व्यवस्थित और सतत जनगणना वो कब हुई थी? तो 1881 में लॉर्ड रिपन के समय, ठीक है। जनगणना में कौन सी सूची का विषय है? तो संघ सूची का विषय, ध्यान रखना, जनगणना संघ सूची का विषय है, ठीक है, राज्य सूची का विषय नहीं है, संघ सूची का विषय है। स्वतंत्र भारत में प्रथम जनगणना कब हुई? तो 1951 के अंदर, और वो 9वें क्रम की थी, और 1951 के अंदर यानी स्वतंत्रता भारत की जो प्रथम जनगणना वो 1951 में 9वें क्रम की हुई थी, ठीक है। ये थे जनगणना से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट, और ये फैक्ट पढ़ लेना, इसमें से क्वेश्चन आपका 101% फंस जाएगा। अगर आप चाहते हो तो मैं इसका वापस रिविजन करूँ तो आपको सीधे सीधे बता देता हूँ।
देखिए यहाँ से साक्षरता के डाटा है। साक्षरता में सर्वाधिक और न्यूनतम साक्षरता याद रखनी है। राजस्थान की जो टोटल साक्षरता वो 66.1% है। देश में 33वां स्थान है। सर्वाधिक पढ़े लिखे लोग हैं वो कोटा के अंदर है, सबसे कम पढ़े लिखे लोग जालोर के अंदर है, ठीक है। सबसे अधिक पढ़े हुए पुरुष कहाँ पर है तो झुंझुनू के अंदर है। सबसे कम पढ़े लिखे पुरुष कहाँ पर है तो बांसवाड़ा के अंदर है, ठीक है। आगे चलते हैं। सबसे अधिक महिलाएं कहाँ की पड़ी हुई है तो कोटा की महिलाएं सबसे अधिक पड़ी हुई है। सबसे कम महिलाएं कहाँ की पड़ी हुई है तो जालोर की महिलाएं सबसे कम पड़ी हुई है, ठीक है। शहरों में 79.7% साक्षर लोग हैं, जिसमें से 87.9% पुरुष हैं और 70.7% महिलाएं हैं। गाँवों के अंदर 61.4% लोग पढ़े लिखे हैं, जिनमें से 76.2% पुरुष हैं और 45.8% महिलाएं हैं, ठीक है। इसके ऊपर क्या है, लिंगानुपात कितना है, 933 है, ठीक है। राजस्थान के अंदर जो ग्रामीण लिंगानुपात है वो कितना है, 933 है, ये ध्यान रखोगे। सबसे अधिक पाली का है, सबसे कम धौलपुर का है। सारे डाटा बहुत ही शानदार तरीके से इस पीडीएफ को एक दो बार पढ़ लेना, इस क्लास को एक दो बार ले लेना, आपका नाका इस चैप्टर के अंदर लग जाएगा। और जो जो चैप्टर मैंने करवा रखे हैं उनको एक बार आप देख लेना, जो उस चैप्टर का मेन सार है आपको वहां पर मिल जाएगा। मतलब यही फैक्ट यही याद करने वाले, बाकी एग्जेक्टिव बाकी आप खुद पढ़ते हो, इधर उधर की बातें, मेन जो चीज़ें होती है वो ये होती है। तो आप इस चैनल को ओपन करो, इसके अंदर बहुत सारा कंटेंट पड़ा हुआ है और इसी के रिलेटेड कंटेंट पड़ा है, ऐसा ही कंटेंट पड़ा हुआ है, तो आप उनको देखो, एक्सप्लोर करो, कैसा लग रहा है वो मुझे कमेंट के माध्यम से बता दिया करो। अगर क्लास अच्छी लगी तो चैनल को लाल वाला बटन दबाकर सब्सक्राइब कर दो, बेल वाला आइकन दबा दो, जिससे आपको नोटिफिकेशन और हमें मोटिवेशन मिल जाएगा। एक अच्छा सा मोटिवेशन वाला कमेंट लिख दो, कोई चीज़ में सुधार करने की जरूरत है वो भी मुझे कमेंट में बता दो, आगे कौन सी क्लास लेनी है वो भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दो। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो अपने दोस्तों के साथ और Telegram चैनल ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर ये पीडीएफ आपको मिल जाएगी। चलिए मिलते हैं फिर किसी नए सेशन के साथ, तब तक के लिए अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखिए। टेक केयर, जय हिंद।